वहीं राजस्थान में विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियाँ तैयारियों में जुटी हैं। इसी के साथ पक्ष और विपक्ष के बीच बयानबाजी का दौर भी जारी है। राजस्थान के cm ashok gehlot ने एक बार फिर bjp पर जमकर हमला बोला है। जयपुर में मीडिया से बातचीत करते हुए अशोक गहलोत ने कहा कि मैं कांग्रेस सरकार के कामकाज और गवर्नेंस को लेकर आगामी चुनाव में जनता के बीच जाऊँगा, लेकिन bjp के नेता काम की जगह राजस्थान में ओछी राजनीति करने में जुटे हैं। bjp में आंतरिक कलह और राजस्थान में अभी तक bjp में मुख्यमंत्री पद के लायक कोई भी चेहरा नहीं है और ना ही मुख्यमंत्री पद के लिए किसी तरह की घोषणा की गई है।
जो नेता लोग हैं, अगर ये सीएम हाउस आते मेरे से पूछने के लिए साहब क्या हो गया, कैसे लग गई, तो उनकी हाइट बढ़ जाती। वो जानते नहीं हाइट कैसे बढ़ती है, हाइट घटाना जानते वो तो रोज स्टेट में दे रहे हैं, रोज उनका कद नीचे जा रहा, बोना होता जा रहा, उनका कद रोज के स्टेटमेंट से झूठे आरोप लगा करके अपने कद को ये लोग बोना करते जा रहे हैं। इनको आता ही नहीं है। अगर मुझसे मिलते मैं कुछ इनको सब, सब समझा सकता था, बता सकता था भाई मेरी स्थिति बनी है, अब मैं क्या कर सकता हूँ। ये तो उनकी ऐसी सोच है इन लोगों की। ये जनता सब देख रही है, कुछ क्राइम हो रहे हैं, रेप हो रहा है, मर्डर हो रहे हैं, कौन कर रहा है? बाहर के लोग आते हैं क्या? और जितना हमारे यहाँ तत्परता से काम होता है रोकने का, एबीवीपी के लड़के थे वो तीन लोग जोधपुर के अंदर, दो घंटे में पकड़ लिए, इनकी जबान पे ताले लगे, उसके बारे में बात नहीं करेंगे लोग। मध्य प्रदेश में एक एमएलए था bjp का, उसके लड़का रेप में आ गया, वो बात नहीं करेंगे। बदनाम राजस्थान क्यों कर रहे हो तुम लोग, मणिपुर के सामने बदनाम क्यों कर रहे हो, मैं ये पूछना चाहता हूँ। इसलिए मैं कह रहा हूँ ये लोग जो है, ये लोगों का जो रवैया अप्रोच है, जनता सब समझ।